अस्सलाम दोस्तों। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ यूट्यूब की अपडेट शेयर करने जा रहा हूं, जिसके मुताबिक अब यूट्यूब आपका चैनल आपको बताए बगैर demonetize या रिमूव नहीं करेगा। दोस्तों, आपने अक्सर बड़े यूट्यूबर्स के भी मुंह से ये सुना होगा कि यूट्यूब अक्सर छोटे क्रिएटर्स के चैनल को रिमूव कर देता है, हालांकि उनकी कोई गलती नहीं होती है। लेकिन अब यूट्यूब आपके चैनल को ऐसे डिलीट नहीं करेगा, पहले आपको वो एक हफ़्ते का टाइम देगा, फिर आपका चैनल को डिलीट करेगा या फिर आपके चैनल को demonetize करेगा। आपकी जो गलती होगी पहले एक हफ़्ता आपको पहले बता देगा। इसकी मिसाल दोस्तों मैं आपको ऐसे देता हूँ, मिसाल के तौर पर आप किसी कंपनी में या किसी शॉप पे जॉब करते हैं तो आपको ये बता दिया जाता है कि हम आपको जॉब से फ़ारिग कर रहे हैं। उसकी वजह भी आपको बता दी जाती है कि आप फलां गलतियाँ कर रहे हैं। तो उसके बाद दोस्तों आपके हाथ में होता है कि आप उसमें अपनी गलतियों को ठीक कर लें और अपनी जॉब को सिक्योर कर लें। अगर उस वक्त दोस्तों आपको जब वार्निंग दी जाती है किसी कंपनी में या किसी शॉप में आप जॉब कर रहे हैं, आप उस पर अमल नहीं करते हैं तो आपकी जॉब आपके हाथ से चली जाती है। यही सेम मिसाल दोस्तों आपके चैनल की है। अगर आप यूट्यूब जब आपको ये आपकी गलतियां बताएगा, आप उस पर अमल करेंगे तो आपका चैनल रुका रहेगा, demonetize नहीं होगा या रिमूव नहीं होगा। आप उसको सुनी अनसुनी कर देंगे तो आपका चैनल अगर मोनेटाइज है तो demonetize हो जाएगा, अगर यूट्यूब ने रिमूव करने की वार्निंग दी है तो रिमूव कर देगा। देखें दोस्तों, ये कितनी कमाल की अपडेट है कि अभी आपको यूट्यूब बता देगा कि आप फ़लाँ मिस्टेक अपने चैनल के ऊपर कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर कोई स्पैमिंग कर रहा होता है या रीयूज़ कंटेंट यूज़ कर रहा होता है या रिपीटेटिव कंटेंट यूज़ कर रहा होता है, यूट्यूब आपको एक हफ्ता पहले आपको बता देगा कि आप फ़लाँ मिस्टेक अपने चैनल के ऊपर कर रहे हैं। दोस्तों अभी आपको क्या करना पड़ेगा, मिसाल के तौर पर आप अपने चैनल के ऊपर काम कर रहे हैं, आपके चैनल मोनेटाइज है, आप चैनल के ऊपर काम कर रहे हैं, तो यूट्यूब क्या करता है, आपको एक हफ्ता पहले नोटिफिकेशन दे देता है कि आप अपने चैनल के ऊपर मिसाल के तौर पर रीयूज़ कंटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं या रिपीटेटिव कंटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं, हम एक हफ्ते बाद आपका चैनल demonetize कर रहे हैं। तो आप देखें दोस्तों, आपको आइडिया हो जाएगा ना कि यूट्यूब ने आपको बता दिया कि आप रीयूज़ कंटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं या रिपीटेटिव कंटेंट। फिर आप क्या करेंगे दोस्तों, अपना चैनल आपको रिव्यू करना चाहिए, देखना चाहिए आया कि मैं कौन कौन सी वीडियोस में या कौन सी लाइव में रीयूज़ कंटेंट इस्तेमाल कर रहा हूँ या रिपीटेटिव कंटेंट इस्तेमाल कर रहा हूँ। अगर यूट्यूब ने आपको ये बताया है तो आपने जब मिसाल के तौर पर अपना चैनल रिव्यू किया तो आपने देखा मैंने तो ना तो रीयूज़ कंटेंट इस्तेमाल किया है ना रिपीटेटिव कंटेंट इस्तेमाल किया है, तो यूट्यूब ने मुझे क्यों ये नोटिफिकेशन दिया है।
तो इसके लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, एक अपील वीडियो बना सकते हैं, यूट्यूब को भेज सकते हैं कि मैंने कोई वायलेशन नहीं की है, मैं अपने चैनल के ऊपर रीयूज़ कंटेंट इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ या रिपीटेटिव कंटेंट इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। तो उसमें क्या करेगा दोस्तों, यूट्यूब आपके चैनल को रिव्यू करेगा। जब वो आपके चैनल को रिव्यू करेगा दोस्तों, अगर जो आपने अपील वीडियो बनाई है अपने कंटेंट के मुताबिक बनाई है, आप उसमें रिपीटेटिव कंटेंट भी इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, रीयूज़ कंटेंट भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो आपका चैनल demonetize नहीं करेगा अगर आपकी अपील वीडियो आपके चैनल के कंटेंट के मुताबिक होगी। ये मैंने आपको एक मिसाल दी है, आप कोई भी वायलेशन कर रहे होंगे उस हिसाब से आपको वीडियो बनानी पड़ेगी। दोस्तों एक अपील करने का आपको ये तो फ़ायदा हो जाएगा कि आपका चैनल demonetize नहीं होगा। अभी इसमें एक और भी आपने ध्यान रखना है, मिसाल के तौर पर आप अपने चैनल के ऊपर रीयूज़ कंटेंट तो इस्तेमाल कर रहे थे, रिपीटेटिव कंटेंट तो इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन आपने अपील वीडियो बना दी कि मैंने तो ना तो रिपीटेटिव कंटेंट इस्तेमाल किया ना रीयूज़ कंटेंट इस्तेमाल किया है, तो फिर क्या होगा दोस्तों, आपकी जो अपील है वो रिजेक्ट कर दी जाएगी। जब रिजेक्ट कर दी जाएगी दोस्तों, आपका एक हफ्ते बाद क्या होगा, चैनल demonetize हो जाएगा। तो दोस्तों सिर्फ चैनल Monetization होगा, ये सॉरी demonetize होगा, तो आपको करना क्या पड़ेगा, आपको फिर 90 डेज़ समझो तीन माह वेट करना पड़ेगा दोबारा Monetization अप्लाई करने के लिए। इसलिए दोस्तों आप ध्यान रखें कि जब भी आप अपील वीडियो बनाने लगे, जो अपने चैनल के ऊपर आपने मिस्टेक की है, आप ये ना सोचें कि यूट्यूब को पता नहीं चलेगा। मैं क्या करता हूँ कि अपनी वीडियोस को डिलीट कर देता हूँ। देखें दोस्तों, यूट्यूब के सिस्टम में आपकी कोई शॉर्ट वीडियो पड़ी हुई है, आपका थंबनेल पड़ा हुआ है, आपकी अनलिस्टेड वीडियो पड़ी हुई है, आपकी पब्लिक वीडियो पड़ी है, कोई भी चीज़ आपके चैनल के ऊपर पड़ी हुई है वो यूट्यूब से छुपी हुई नहीं होती है। इसलिए जब आप अपील की वीडियो बनाएं तो आप ये ध्यान रखें कि अपनी वीडियोस को डिलीट नहीं करें। दोस्तों एक तो सूरत ये हो गई कि आपने अपील के लिए अप्लाई किया, अगर आपकी अपील एक्सेप्ट हो गई तो फिर आपका चैनल demonetize नहीं किया जाएगा, एक ऑप्शन ये है। दूसरा ऑप्शन मैंने आपको बताया है कि अगर आपकी अपील रिजेक्ट हो जाएगी तो क्या होगा, आपका चैनल demonetize कर दिया जाएगा और 90 डेज़ के बाद आप दोबारा इसको Monetization के लिए अप्लाई कर सकेंगे। ये दो कंडीशन हो गई। तीसरी कंडीशन भी दोस्तों होती है। तीसरी कंडीशन दोस्तों ये होती है, मिसाल के तौर पर यूट्यूब ने तो आपको दिया एक हफ्ते का टाइम, आपने क्या किया, आप काम में बिज़ी हैं मिसाल के तौर पर या ड्यूटी में बिज़ी हैं, आप यूट्यूब को टाइम नहीं दे सके, एक हफ्ते का टाइम गुजर गया, आपने यूट्यूब को इस्तेमाल भी नहीं किया, तो फिर आपके साथ क्या हो सकता है दोस्तों वो भी सुन लें। तो जब दोस्तों आप कुछ भी यूट्यूब को रिस्पॉन्स नहीं देते हैं, जो उसने आपको नोटिफिकेशन दिया एक हफ्ते का टाइम, तो फिर क्या होता है दोस्तों, आपका चैनल अगर उसने रिमूव करना है तो रिमूव कर देता है, अगर demonetize करना है तो वो आपका चैनल को demonetize कर देता है।
तो दोस्तों इस तीसरी कंडीशन में आपको क्या होता है, जब तीसरी कंडीशन आपके चैनल के ऊपर अप्लाई होती है, फिर आप 21 डेज़ समझो तीन हफ्ते तक दोबारा Monetization के लिए अप्लाई नहीं कर सकेंगे। समझो 21 दिन के बाद आपको दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा। दोस्तों ये तीन कंडीशंस हैं जो आपके चैनल के ऊपर अप्लाई होंगी। जो मुझे ज़ाती तौर पर पसंद आई है वो सबसे पहले वाली यही है। उसमें यह है कि आप अगर अपना कंटेंट यूज़ कर रहे हैं तो यूट्यूब आपको कोई भी नोटिफिकेशन देते हैं, आप अपील वीडियो बनाकर यूट्यूब को भेजेंगे तो जो उसका व्यूअर होगा, यूट्यूब का व्यूअर होगा, वो आपकी वीडियो को देखेगा, वो देखेगा कि इसका तो कंटेंट अपना है, तो फिर इसके ऊपर रीयूज कंटेंट कैसे आएगा, रिपीटेटिव कंटेंट कैसे आएगा, हर चीज़ इसकी अपनी है, तो फिर वो आपका जल्दी से चैनल पास कर देगा। आपके चैनल की जो Monetization है उसको भी सस्पेंस वो नहीं करेगा। यह है कि आपका जो चैनल है वो मोनेटाइज ही रहेगा, demonetize नहीं होगा अगर आपका अपना कंटेंट होगा। दूसरी जो कंडीशन है दोस्तों, आपने अगर यूट्यूब को धोखा देने की कोशिश की तो फिर आपकी अपील रिजेक्ट होगी, फिर आपको तीन माह वेट करना पड़ेगा 90 डेज़। इसीलिए दोस्तों मैं हमेशा आपको बताता हूँ कि आप यूट्यूब के ऊपर समझ के काम करें। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये आज की जो मैंने अपडेट आपके साथ शेयर की है ये आपको काफ़ी पसंद आएगी, क्योंकि इस अपडेट में दोस्तों मैंने बताया है कि लोग जैसे परेशान होते थे चैनल के ऊपर काम करते हुए, उनको आइडिया नहीं होता था कि मैं सही काम कर रहा हूँ नहीं गलत काम कर रहा हूँ, की पॉलिसी की कुछ वायलेशन हो रही है नहीं हो रही है, लाइव में मुझे क्या करना चाहिए नहीं करना चाहिए, ये भी अक्सर सवाल में पूछा जाता है। तो इसका भी उनको जवाब मिल गया होगा कि यूट्यूब अब आपको बता देगा कि आप फलां मिस्टेक अपने चैनल के ऊपर कर रहे हैं। दोस्तों आपको इस मिस्टेक का पता चल जाएगा जो आप अपने चैनल के ऊपर कर रहे हैं, तो आप इंशाल्लाह अपने चैनल के ऊपर मिस्टेक नहीं करेंगे। इस तरह आपका चैनल भी बचा रहेगा। मैं दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। उससे ये होगा ना, जब भी कोई मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आखिर में मैं आपके साथ वही बात हमेशा जो शेयर करता हूँ कि क्यू एन ए वाली वीडियो और अपडेट वाली वीडियो किसी भी टेक चैनल की आप मिस ना किया करें, क्योंकि क्यू एन ए वाली वीडियो में आपको सीखने का मौका मिलता है और अपडेट वाली वीडियो में आपको ये पता चलता है कि यूट्यूब पे क्या हो रहा है। ओके दोस्तों, इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।